नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS। समाजवादी पार्टी पर इस वक्त तमाम विपक्षी दलों की नजरें टिकी हुई हैं, क्योंकि देखा जाए तो जब से मैनपुरी लोकसभा सीट पर सपा ने जीत हासिल की है, समाजवादी पार्टी से dimple yadav ने बीजेपी के उम्मीदवार रघुराज सिंह शाक्य को तगड़ी हार का सामना कराया। ऐसे में देखा जाए तो अब आगामी नगर निकाय चुनाव को लेकर सियासत तेज हो चुकी है, साथ ही साथ साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर भी यहां पर देखा जाए तो चाचा और भतीजे एकजुटता का संदेश दे रहे हैं। akhilesh yadav और shivpalSinghYadav दोनों की रणनीतियों पर अब सभी विपक्षी दलों की नजरें टिकी हुई हैं। दावे ये भी किए जा रहे हैं कि जल्द ही संगठन विस्तार होगा और संगठन विस्तार के दौरान akhilesh yadav shivpal yadav को बड़ी जिम्मेदारी, कोई बड़ा पद सौंप सकते हैं। अटकलें ये तेज हैं कि कहीं ना कहीं राष्ट्रीय महासचिव का पद उन्हें सौंपा जा सकता है। खैर, ये तो वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा कि आखिरकार यहाँ पर akhilesh yadav का क्या वाकई में उन्हें महासचिव बनाएंगे, क्योंकि देखा जाए तो 16 जनवरी के दिन shivpal yadav के घर पहुंचे थे akhilesh yadav और दोनों के बीच घंटों तक चर्चाएं भी हुई थी। हालांकि दोनों के बीच किस मुद्दे को लेकर चर्चा हुई इसको लेकर साफ तौर पर खुलासा नहीं हुआ है। लेकिन अब देखा जाए जहां एक तरफ shivpal yadav को लेकर दावे किए गए तो वहीं उनके बेटे और पीएसपी से यहां पर प्रदेश अध्यक्ष आदित्य यादव को लेकर भी कि संगठन में कहीं ना कहीं आदित्य को भी कोई बड़ी जगह मिल सकती है, कोई मंत्री पद उन्हें सौंपा जा सकता है। लेकिन इसी बीच देखा जाए तो shivpalSinghYadav को बेहद बड़ा झटका दे दिया है akhilesh yadav ने। दरअसल आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी से उन्होंने मीडिया पैनलिस्ट की लिस्ट भी जारी कर दी है, जिसमें यहां पर प्रसपा को जगह तक नहीं दी गई है। जी हां, आपको बता दें कि shivpalSinghYadav की यहां पर पार्टी के कार्यकर्ताओं को जगह तक नहीं दी गई है। ऐसे में देखा जाए तो कहीं ना कहीं शिवपाल के लिए ये बेहद बड़ा झटका माना जा सकता है, क्योंकि इस लिस्ट पर गौर किया जाए तो अट्ठावन यहाँ पर लीडर्स हैं जिनको जगह मिल चुकी है। राय यहां पर लेना चाहेंगे हमारे सहयोगी दीपक से कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना है, क्योंकि फिलहाल देखा जाए तो यहां पर ये बातें जिस तरीके से सामने आ रही हैं, अब यहां पर प्रसपा के यहां पर कार्यकर्ताओं को जगह ना मिलना, पहले से ही ये हलचल मची थी कि प्रसपा के कार्यकर्ताओं ने साफ तौर पर यही कह दिया था कि सपा के कार्यालय में वह एंट्री तक नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वह काफी असहज महसूस करते हैं। कहीं ना कहीं शिवपाल को कोई जिम्मेदारी नहीं मिलती है, कोई बड़ा पद नहीं मिलता है, तो कहीं ना कहीं एक बार फिर से akhilesh yadav से उन्हें धोखा मिल सकता है। तो इसे आप किस नजरिए से देखते हैं?
देखिए, akhilesh yadav से ये एक तरीके से धोखा नहीं कहेंगे, क्योंकि एक अगर पार्टी आई है जिसने पहले भी उनके खिलाफ बगावत कर, उनके खिलाफ फैसले कदम उठाए, क्योंकि सपा के कई सारे नेता प्रसपा में गए थे, अब अपने उन्हीं पुराने नेताओं को कोई बड़ा पद देना तो ये akhilesh yadav के लिए बहुत मुश्किल रहेगा कि ऐसे नेताओं को क्या ही पद दे जो हमारी पार्टी सपा छोड़ गए थे। आप भी जानते हैं कि प्रसपा कैसे बनी है, प्रसपा उन नेताओं से बनी है जो मुलायम के अध्यक्ष पद से हटने के बाद अखिलेश के फैसले से नाराज थे और वो प्रसपा की ओर गए, यानी जो सपा से नाराज थे वो प्रसपा की ओर गए। अब जो पार्टी सपा छोड़कर गया akhilesh yadav उन पर कैसे अपनी हुकूमत चला सकते हैं, अपनी मनमानी कैसे कर सकते हैं, और अगर कर भी देते हैं वो मानेंगे या नहीं मानेंगे, इस पर क्या यहाँ पर यकीन दिला सकते हैं। तो धीरे धीरे समय लगेगा, shivpal yadav उनको यकीन दिलाएंगे, shivpal yadav यकीन दिलाएंगे तो उसके बाद यहाँ पर जो एक ट्रस्ट बिल्ड होगा, उसके बाद कहीं ना कहीं आगे लोकसभा चुनाव भी तब यहाँ पर पद बांटे जाएंगे। लेकिन अभी जो पद बांटे जा रहे हैं उनको इसी बात का ध्यान रखा जा रहा है कि जिसने बुरे वक्त में akhilesh yadav का साथ दिया, जो तब साथ छोड़कर नहीं गया जब akhilesh yadav सब कुछ खो रहे थे, एक भी चुनाव नहीं जीत रहे थे, चारों तरफ से उनको बुराई मिल रही थी, तब उनके साथ थे, तो अखिलेश आज सबसे पहले उनको पद बांटेंगे। रही बात प्रसपा की, तो आप भी जानते हैं ये सारे वही बागी नेता हैं जो सपा छोड़ के गए हैं, तो उन पर विश्वास जता पाना बहुत मुश्किल रहेगा, इसलिए akhilesh yadav इस समय छाछ भी फूक फूक कर पी रहे हैं।
जैसा कि यहाँ पर दीपक ने अपनी बात रखी तो जाहिर सी बात है अब akhilesh yadav को बहुत ही संभल कर चलने की ज़रूरत है, क्योंकि देखा जाए तो यही कहा जाता है कि अपने तो अपने ही होते हैं। देखा जाए तो यहाँ पर उन्होंने जिस पार्टी से भी गठबंधन किया वो पार्टी उनका साथ छोड़ती हुई नजर आई है, उन्होंने बार बार हार का सामना ही किया है। लेकिन चाचा shivpal yadav को बार बार साइडलाइन किया गया और उसका नतीजा क्या कुछ रहा कि समाजवादी पार्टी बार बार यहाँ पर हार का सामना करती हुई नजर आई है। अब देखना ये दिलचस्प होगा क्या वाकई में यहाँ पर आ, सपा संरक्षक जो हमारे बीच नहीं है, नेताजी mulayam singh yadav जी के सपने को क्या वह वाकई में पूरा कर पाएंगे, इस पार्टी को नेशनल लेवल तक पहुंचा पाएंगे चाचा shivpalsinghYadav का साथ पाकर? ये देखना काफी ज्यादा दिलचस्प होने वाला है। हमारे इस खास रिपोर्ट में इतना ही, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए next9news।